Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. So आज मैं लेकर आई हूं आपके लिए आपका MHTCET 2024 के लिए chapter number 2 reproduction in lower and higher animals के exclusive special MCQs PYQs part 1। आज के सेशन में हम 25 MCQs प्रैक्टिस करेंगे। I hope आपने चैप्टर नंबर 1 के ऑलरेडी दोनों पार्ट्स देख लिए हैं। प्लेलिस्ट चेक करो, प्लेलिस्ट में आपको चैप्टर नंबर 1 का पार्ट 1 एंड पार्ट 2 दोनों वीडियोस मिल जाएंगे, एमसीक्यूज मिल जाएंगे और आप उसका सोल्यूशन दे सकते हो। जैसे कि अभी तक हम करते आ रहे हैं, आज का सेशन भी आपको अपने साथ बुक लेके बैठना है, आपको अपने मार्क्स काउंट करने हैं। जो क्वेश्चन राइट आएगा प्लस वन, जो क्वेश्चन रॉन्ग आएगा उसके लिए जीरो। सीईटी में और बीएससी नर्सिंग में नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, सिर्फ नीट एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग होता है। ये वीडियो सीईटी के स्टूडेंट्स भी देख सकते हैं, बीएससी नर्सिंग के स्टूडेंट्स भी देख सकते हैं। सिर्फ बायोलॉजी करने से अच्छा परसेंटाइल आता है क्या? यस, लेकिन आपका biology 100 out of 100 right होगा तो। और सिर्फ आपका वीडियो देखने से मुझे 95% आएंगे क्या? नहीं, आपको टेक्स्ट बुक कंपलसरी रीड करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा एमसीक्यू सॉल्व करने पड़ेंगे, एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट देना पड़ेगा। तो मॉक टेस्ट के लिए आप हमारे ऐप को ज्वाइन कर सकते हो। ऐप पे आपको मॉक टेस्ट मिलेगा जिसका प्राइस बहुत ही कम है, बहुत कम प्राइस में आपको बहुत सारा मॉक टेस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए मिल रहा है, तो आपकी प्रिपरेशन और अच्छी हो जाएगी। तो उससे 95 परसेंटाइल आएगा क्या, इसका अश्योरेंस नहीं है, बट अच्छा परसेंटाइल आएगा। अगर आप टेक्स्ट बुक भी रीड करते हो तो डेफिनेटली 95 परसेंटाइल आएगा। चलो स्टार्ट करते हैं अपने सेशन के साथ, देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। ये रहा अपना आज का first question. During spermatogenesis how many sperms are formed from a single primary spermatocyte? एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से कितने स्पर्म्स बनते हैं? एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जब मियोसिस 1 करता है तो आपको दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट मिलते हैं और फिर इससे आपको चार स्पर्मेटिड्स मिलते हैं। तो टोटल एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से आपको चार स्पर्म्स मिलते हैं। ये देखो, एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से टोटल आपको चार स्पर्म मिलते हैं। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से स्पर्म पूछा, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बोलेंगे तो एक का डबल, अगर स्पर्म बोलेंगे तो एक का चार। ठीक है, चलो जिसको जिसको राइट आया है प्लस वन दे दो। अभी इधर ध्यान से देखो, हाँ, स्पर्मेटोसाइट और ऊजेनेसिस दोनों में क्या डिफरेंस है। जैसे हमने प्लांट में पढ़ा था, प्लांट के केस में माइक्रोस्पोर मदर सेल से आपको चार टेट्राड पोलन ग्रेन्स मिलते हैं मेल्स में, और फीमेल्स में मेगास्पोर मदर सेल से आपको सिर्फ एक फंक्शनल मेगास्पोर मिलता है, बाकी के तीन मर जाते हैं। ये प्लांट्स के केस में था। एनिमल्स में भी यही होता है। एनिमल्स में भी आपको एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार स्पर्म मिलते हैं मेल्स में, और फीमेल्स में एक प्राइमरी oocyte से, ये आपका प्राइमरी oocyte है, इससे आपको फाइनली सिर्फ एक ही ओवम मिलता है। जैसे प्लांट में था वैसा ही एनिमल्स में भी है। तो ये कैलकुलेशन याद रखो, एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट चार स्पर्म बनाएगा, एक सेकेंडरी oocyte आपको एक ही एग देगा। ठीक है, चलो अभी इसका आंसर आपको आना चाहिए। स्पर्मेटोगोनियम माइटोसिस करके प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाता है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट मियोसिस वन करेगा तो secondary spermatocyte, secondary spermatocyte meiosis two करेंगे तो आपको मिलेगा स्पर्मेटिड्स। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर वन। जिसका जिसका राइट है, देखो इधर पे मैच करो, जिसका जिसका राइट है स्टेप्स अपने आप को वन मार्क्स दो, जिसका रॉन्ग है जीरो मार्क्स दो। मैं मार्कर दूसरा लेती हूँ, दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। Next question, 50 primary spermatocytes produce, आपको इधर पे सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट के टर्म्स में पूछा है और स्पर्मेटोजोआ। देखो एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट मिलता है और एक सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से दो स्पर्मेटिड्स मिलता है। आपको बोला है 50 प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, इससे 50 प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से 100 सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स मिलेगा, 50 इधर 50 इधर, ठीक है, टोटल 100। और इससे 200 स्पर्मेटोजोआ मिलेंगे। कितने स्पर्मेटोजोआ मिलेंगे? 200 स्पर्मेटोजोआ। म्हणजे आंसर ये तो भी होना चाहिए ऑप्शन में या ये होना चाहिए, दोनों में से कौन सा आंसर है ऑप्शन में? This, correct. तो जिसका जिसका ये राइट है प्लस वन मार्क्स दो। Next question, how many sperms and ova will be produced from 20 primary spermatocyte and 20 primary oocyte? One primary spermatocyte gives 4 sperms, तो 20 प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से कितना मिलेगा? X। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, x is equals to 4 into twenty, मतलब x is equals to 80 sperm। तो आंसर 80 स्पर्म आएगा। ये ये या ये तीनों में से एक आएगा, ये काट दो। और oocyte, one primary oocyte gives one ova, तो 20 primary oocyte will give 20 ova, तो 80 एंड 20 कॉम्बिनेशन किधर है? ऑप्शन नंबर सी में। जिसका जिसका राइट है प्लस वन मार्क्स दो। Next question, one primary spermatocyte produces 4 sperm but one primary oocyte produces, males के केस में एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार स्पर्म मिलता है, बट एक प्राइमरी oocyte से कितना एग मिलता है? ओनली वन, फीमेल्स के जैसा, प्लांट्स के जैसा। Next, you have to identify the correct match, आपको करेक्ट लेबल फाइंड आउट करना है। सबसे पहले ये अंदर वाला जो लेयर है, this is your vitelline membrane, this is your zona pellucida, this is your corona radiata and this is your germinal vesicle. अभी बताओ इसमें से आंसर क्या आएगा? Yes, what will be the correct answer for this?
यस, पहला वाला वाइटलिन मेम्ब्रेन, दूसरा zona pellucida, corona radiata and germinal vesicle. ये देखो, इसीलिए ये डायग्राम आपको पता होना चाहिए, बोर्ड्स के टाइम पे मैंने प्रैक्टिस करने बोला था, राइट? जिसका, जिसका आंसर राइट है प्लस वन दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्टिलाइजेशन मतलब क्या होता है? Fusion of gamete, male gamete plus female gamete will give you diploid zygote. तो मेल गैमेट्स का फ्यूजन होगा तो आपको डिप्लॉइड जाइगोट मिलेगा। This is not right, this is not right, this is not right. Haploid gamete से आपको डिप्लॉइड जाइगोट मिलता है। तो फर्टिलाइजेशन के लिए this concept is right. Yes, very good. I hope आप लोगों के आंसर्स राइट आ रहे हैं। चलो अब आप बताओगे, आपको गैस्ट्रुलेशन प्रोसेस में जो तीन जर्म लेयर्स वाला टेबल था वो लर्न करने के लिए बोला था। आपका एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीसोडर्म। मैंने क्या बोला है, मीसोडर्म से आपका कनेक्टिव टिश्यू बनता है, मतलब blood, bone, muscle, heart. Ectoderm से आपका आउटर लेयर बनता है और एंडोडर्म से सारे ग्लैंड्स वाले पार्ट बनते हैं। तो इसमें से रॉन्ग क्या है? एक्टोडर्म से नर्वस सिस्टम बनता है, दिस इज राइट। आपको रॉन्ग मैच फाइंड आउट करना है। गट एंडोडर्म से बनता है, इंटेस्टाइन, मीसोडर्म से कनेक्टिव टिश्यू बनता है, this is also correct. Lens is not a part of endoderm, lens is a part of, lens किसका पार्ट है? अरे किधर गया वो टेबल? हाँ ये देखो इधर गलती से आ गया है, ये इधर पे नहीं आएगा, इधर आना चाहिए था। आपका लेंस किसका पार्ट है? एक्टोडर्म का पार्ट है। Lens is also outer layer ना, तो लेंस भी किसका पार्ट आएगा? एक्टोडर्म का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा? Option number B. चलो next question, select the incorrect match. Eyes of fetus open in first trimester. First trimester में फीटस के आंखें खुल जाती है क्या? No. Fetus gains weight 3 to 4 kg in third trimester, this is correct. Head of the baby has hair, ये भी राइट है। सेकेंड ट्राइमेस्टर में बेबी के सर पे बाल आ जाते हैं। फीटस का हाथ ओपन होना चालू हो जाता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, बट उसकी आईज नहीं ओपन होती है। उसकी आईज कब ओपन होती है? सेकेंड ट्राइमेस्टर में। Which of the following statement about maternal and fetal blood is incorrect? ये टेबल इधर नहीं आएगा, ये आगे वाले क्वेश्चन में आएगा। चलो इसका आंसर दो। The maternal and fetal blood are not in direct contact. Mother का ब्लड और फीटस का ब्लड डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में नहीं रहता है। This is true statement. आपको रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। There is always compatibility between maternal blood and fetal blood, correct, क्योंकि इनकम्पैटिबल रहेगा तो एचडीएन हो जाएगा, फीटालिस हो जाएगा, erythroblastosis fetalis. The pressure of the maternal blood is high for the fetal blood vessels. Oxygen from maternal blood passes into fetal blood, this is also true. तो इसमें से फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा है? हाँ, कंपैटिबिलिटी वाला, मुझे लगा ही था यहीं पे झोल आएगा, क्योंकि देखो कभी कभी क्या होता है, when your mother and father both have different blood groups, अगर आपका फादर पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है और मदर का नेगेटिव ब्लड ग्रुप है तो फर्स्ट प्रेगनेंसी में कुछ नहीं होगा, मतलब इधर पे blood group is not compatible but first pregnancy is successful, second pregnancy को टेंशन हो जाता है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बार ब्लड ग्रुप कंपैटिबल होना चाहिए, कंपैटिबल होगा तो अबॉर्शन के चांसेस कम होते हैं, ठीक है, लेकिन अगर कंपैटिबल नहीं है तो भी अपने पास दूसरा ऑप्शन है, आप एंटी आर एच एंटीबॉडीज प्रोवाइड करते हो। तो ये actually human health and disease वाले टॉपिक का रिलेटेड क्वेश्चन है कि आपका मदर और फीटस दोनों का ब्लड का जो आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव साइन है वो डिफरेंट डिफरेंट रहेगा तो भी foetus can survive. First pregnancy को कुछ टेंशन नहीं होता है, सेकेंड प्रेगनेंसी में टेंशन होता है तो डॉक्टर्स एंटी आर एच एंटीबॉडीज देके उसको ठीक कर सकते हैं। So this is incorrect statement because sometimes it can be incompatible also, but still the fetus survives because of anti RH antibodies. चलो next question, which of these is not an important component for parturition? Parturition मतलब चाइल्ड डिलीवरी, तो इसमें से कौन सा कंपोनेंट इंपॉर्टेंट नहीं है? Prolactin hormone, release of prolactin, ये तो मिल्क से रिलेटेड है, तो इसका चाइल्ड डिलीवरी में क्या काम है? मिल्क का इजेक्शन आफ्टर डिलीवरी होगा, तो इसका डिलीवरी के टाइम पे कुछ भी काम नहीं है, तो आंसर ये होना चाहिए। पर बाकी भी देखते हैं। ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन क्या करता है? ईस्ट्रोजन की वजह से ऑक्सीटोसिन बढ़ता है, जिसके वजह से यूटेरस का कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होता है। So this is important for child delivery, parturition. Prostaglandin की वजह से भी कॉन्ट्रैक्शन होता है, this is also important. Oxytocin hormone की वजह से भी कॉन्ट्रैक्शन होता है, so this is also important. Only first hormone is not important because उसका काम आफ्टर चाइल्ड डिलीवरी होगा। यस, yes, देखो ऑक्सीटोसिन, ईस्ट्रोजन एंड प्रोस्टाग्लैंडिन तीनों इंपॉर्टेंट है, पर यहाँ पे कहीं पे भी प्रो, प्रोलैक्टिन हार्मोन नहीं है क्योंकि ये काम बच्चा पैदा होने के बाद का जरूरी है, पार्ट है। Next, now this is very good question, match the column. Hormone pill, spermicide, condom, sterilization, coitus interruptus. सबसे सिंपल कॉन्डम्स के साथ देखते हैं। ये क्या करता है? गैमेट्स को फ्यूज नहीं होने देता है, it prevents fusion of gametes. So three का आंसर आएगा ए, बाकी दो कट कर दो। अभी पहला हार्मोनल पिल्स, ये आपके बॉडी में ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का इम्बैलेंस करके ओव्यूलेशन स्टॉप करता है। सो वन का आंसर आएगा ई, मिल गया आपको answer, option number C is the correct answer. बाकी सारे भी मैच कर लो। सी स्पर्मिसाइड, साइड म्हणजे किलिंग इफेक्ट, सो ये स्पर्म को किल करता है, टू का आंसर है डी। स्टेरिलाइजेशन मतलब ट्यूबेक्टोमी और वेसेक्टोमी कर देना, गैमेट्स का ट्रांसफर स्टॉप कर देना, तो फोर का आंसर आएगा बी।
And coitus interruptus natural method है जिसका साइड इफेक्ट नहीं रहता है। सो 5 का आंसर आएगा C. Next question, all the symptoms are of gonorrhoea except, ये सारे के सारे गोनोरिया के सिम्टम्स हैं एक्सेप्ट, एक्सेप्ट एक्सटर्नल जेनिटेलिया का चैंकर फॉर्मेशन, मतलब छोटे छोटी फोड़ी आ जाना, क्योंकि चैंकर फॉर्मेशन किसमें देखने को मिलता है? Yes, it is found in syphilis, not in gonorrhoea. Chancre का फॉर्मेशन हमको सिफिलिस में देखने को मिलता है, ये छोटा छोटा फोड़ी जैसा स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है। Next question, assisted reproductive technology IVF, इसमें हम क्या करते हैं? आईवीएफ में हम स्पर्म लेते हैं, इसको एग के साथ फ्यूज करके जाइगोट बनाते हैं। अभी एक चीज याद रखो, अगर आपको जाइगोट डायरेक्ट फीमेल की बॉडी में डालना है तो इसको आप फेलोपियन ट्यूब में डालोगे, और अगर जाइगोट को थोड़ा बड़ा होने दिया, इसको एम्ब्रियो बना दिया, थोड़ा एक दो दिन इसको अंदर ही रखा, तो एम्ब्रियो बनने के बाद ये फेलोपियन ट्यूब में नहीं जाएगा, एम्ब्रियो बनने के बाद ये यूटरस में जाता है। तो या तो जाइगोट को फेलोपियन ट्यूब में डालो या तो एम्ब्रियो को यूटरस में डालो। इसको इधर और इसको इधर नहीं डाल सकते, जाइगोट की जगह फेलोपियन ट्यूब में, एम्ब्रियो की जगह यूटरस में है। तो ovum into the fallopian tube, no, IVF में हम ओवम थोड़ी डालते हैं, ओवम बाहर निकालते हैं। Zygote into the fallopian tube, this is correct, zygote fallopian tube में जाता है। Zygote into the uterus, no. Embryo into the fallopian tube, no. Embryo की जगह यूटरस में है, जाइगोट की जगह फेलोपियन ट्यूब में है। तो option number B is the right answer. ये देखो, आपका जो जाइगोट बनेगा, इस जाइगोट को आप डायरेक्ट फेलोपियन ट्यूब में डालो, इसको बोलेंगे जिफ्ट टेक्नोलॉजी। और अगर एम्ब्रियो बना तो इस एम्ब्रियो को आप यूटरस में डालोगे, इसको बोलेंगे एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी। ठीक है, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है। Next question, identify the incorrect match. First, ZIFT मतलब क्या होता है? Blockage in the fallopian tube, इसके वजह से आपको एग बाहर निकाल के आईवीएफ करके फिर वापस आप जाइगोट फेलोपियन ट्यूब में डालते हो, this is correct. GIFT में क्या होता है? Entrance of the oviduct is blocked, correct, इसीलिए हम सरोगेसी करते हैं। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कब करते हैं? जब मेल्स का स्पर्म काउंट कम, कम रहता है, this is also correct. Intrauterine insemination कब करते हैं हम? स्पर्म काउंट लो रहता है तो हम स्पर्म को डायरेक्ट फीमेल के यूटरस में डालते हैं जब स्पर्म काउंट कम रहता है। अगर यूटरस का, सॉरी, अगर फीमेल के ओविडक्ट का अपर सेगमेंट ब्लॉक है तो उसको गिफ्ट बोलते हैं, उसको आईयूआई नहीं करते। ये देखो, if the upper segment is blocked तो इस टेक्नोलॉजी को हम गिफ्ट बोलते हैं। आईयूआई कब करते हैं? जब स्पर्म काउंट लो रहता है।
Next, now this is very simple, ये तो आपको नींद में भी आना चाहिए इसका आंसर। कौन सा डायग्राम है ये? ना बडिंग है, ना फ्रेगमेंटेशन है, ना बाइनरी फिजन है, एक ही है, गेम्यूल। चलो यस, ये देखो गेम्यूल। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, male reproductive organ, site of sperm maturation and storage, unit of testis, substance containing sperm and other secretion. Male reproductive organ क्या होता है अपना? टेस्टिस, वन का सी। स्पर्म किधर मैच्योर होके किधर स्टोर होते हैं? एपिडिडाइमिस में। तो टू का क्या आएगा? डी, ये वाला आंसर, बाकी सब रॉन्ग है। Testis, unit of testis, testis किससे बना है? छोटे छोटे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से। एंड स्पर्म का सेक्रीशन किधर प्रेजेंट रहता है? सीमेन में। So option number C is the right answer. Next, the sequence of layers that covers the testis from outer to inner. बाहर से अंदर की तरफ जाएंगे तो आपके टेस्टिस के बाहर, सबसे बाहर कौन सी लेयर होती है? ट्यूनिका वेजिनालिस। फिर बीच में कैप्सूल जैसी लेयर ट्यूनिका एल्बुजिनिया, और इसके अंदर एक लेयर होती है ट्यूनिका वास्क्यूलोसा। तो बाहर से अंदर की तरफ जाएंगे तो vaginalis, albuginea, vasculosa, V A V. Yes, ये देखो सब बीच में एल्बुजीनिया होता है, एल्बुजीनिया के बाहर वेजिनालिस और एल्बुजीनिया के अंदर वास्क्यूलोसा। आप ये फ्लो चार्ट भी याद रख सकते हो। सबसे बीच में होता है एल्बुजीनिया, इसके बाहर होता है वेजिनालिस और अंदर होता है वास्क्यूलोसा। ठीक है। Next, which accessory sex gland of male reproductive system secretes maximum volume of semen? सबसे ज्यादा सीमेन कौन से ग्लैंड से आता है? Testis is not a gland, vas deferens is not a gland, epididymis is not a gland, only seminal vesicle is the gland. तो इसी से सबसे ज्यादा सीमेन आता है। Option number B is the right answer. ये देखो सेमिनल वेसिकल से 60% सीमेन आता है। ठीक है, चलो next, all the accessory ducts are paired except vasa efferentia 12 to 20 tubes होते हैं, तो ये तो ज्यादा है। वास डिफरेंस दो होता है, लेफ्ट से निकलता है, राइट से निकलता है, दे ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। रेटे टेस्टिस बहुत सारे होते हैं, एकदम ऐसे नेटवर्क जैसा स्ट्रक्चर, सो ये भी नहीं आएगा। सिर्फ यूरेथ्रा एक सिंगल रहता है ना, it is the only unpaired duct. Yes, urethra is the unpaired duct, only urethra is unpaired.
यस, चलो next question, female reproductive system. ये ऐसा हैंड जैसा स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं फिम्ब्री है। This is your ovary and this is your vagina, this is cervix. तो fimbriae, ovary and vagina. Yes, इसको गलती से यूटरस मत बोल देना, यूटरस इधर पे है, मालूम है मुझे, सब ऐसे गलत गलत दुर्घटना भरे काम करते हो। ठीक है, इधर पे आपके रेफरेंस के लिए डायग्राम भी दिया है। चलो, myometrium, this is a part of uterus. Myometrium का काम होता है कॉन्ट्रैक्शन करना। एंडोमेट्रियम का काम क्या होता है, इसके पास बहुत सारे ब्लड वेसल्स हैं, तो ये इम्प्लांटेशन करता है, मतलब आपके फीटस की इधर पे ग्रोथ होती है। It is not the outer layer, it is made up of, it is not made up of smooth muscles, it is not middle layer, it is the inner layer. तो यहाँ पे आपका ब्लास्टोसिस्ट अटैच होता है। See, it is made up of stratified epithelium. इधर स्मूथ मसल्स बोला था ना, ये स्मूथ मसल से नहीं बनता है, ये स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम से बनता है, और यहाँ पे आपका फीटस का नरिशमेंट होता है। चलो next question. Honestly plus one plus one दे रहे हो ना, और जीरो जीरो, चीटिंग मत करना। Which of the following is not a part of external genitalia of female reproductive system? देखो, अगर आपका स्कोर 25 में से 18 के अबव है, then it is a good score. अगर आपका स्कोर 15 से नीचे है, then it is an average score. और अगर आपका स्कोर एकदम 10 से कम है, then it you have to do 4 to 5 hours of text book reading. आंख बंद करके टेक्स्ट बुक रीडिंग करना चालू करो, जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के, क्योंकि this is very poor score. इससे आप ज्यादा परसेंटाइल स्कोर नहीं कर पाओगे। जितना ज्यादा टेक्स्ट बुक रीडिंग देखोगे, जितना ज्यादा One Shot video देखोगे, उतना ज्यादा आपका मार्क्स इंप्रूव होने के चांसेस है। ठीक है, और अगर 22 के ऊपर है then it is a very good score. Yes, और अगर 24 है, 24 या 25, तो आपके 95 प्लस परसेंटाइल आने के काफी ज्यादा चांसेस हैं। ठीक है, चलो, जिसका कम है वो लोग रीडिंग स्टार्ट करो, थोड़े दिन में आपका भी स्कोर बढ़ना चालू होएगा, एकदम से नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा करके होगा। So cornua is not a part of female reproductive external genitalia because cornua ये फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट का पार्ट है, it is a part of uterus. ये देखो, इन्फंडिबुलम, एम्प्यूला एंड इस्थमस, यहाँ पे ऐसा होता है ना, this is uterus.
इसको कॉर्नुआ बोलते हैं। This part is known as cornua. तो ये एक्सटर्नल ऑर्गन नहीं है, this is the internal organ of female reproductive system. Next, the beginning of the menstrual cycle is known as menarche, true. The cessation, cessation मतलब स्टॉप हो जाना, जब मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टॉप हो जाता है तो उसको बोलते हैं menopause. This is also true. ऐसा रीजन टाइप क्वेश्चन आता है नीट में, तो इधर स्टेटमेंट भी राइट है और उसका रीजन भी करेक्ट है। So both A and R are true and R is not the correct explanation of A. ये दोनों राइट है बट are का ए से कुछ लेना देना नहीं है। पीरियड स्टार्ट होगा तो उसको मेनार्क बोलते हैं, पीरियड स्टॉप होगा तो उसको मीनोपॉज बोलते हैं। पीरियड स्टॉप होगा इसलिए इसको मेनार्क बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है बट ये इसका रीजन नहीं है। मतलब मीनोपॉज होने के वजह से मेनार्क स्टार्ट होता है क्या? No. So R is not the correct explanation of A. दोनों करेक्ट स्टेटमेंट है बट दोनों अलग अलग स्टेटमेंट है। I am a teacher, I am a girl, both the statements are correct, but I am a girl that is why I am a teacher, ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ना। टीचर तो कोई भी हो सकता है, लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकता है। दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली करेक्ट है बट दोनों का एक दूसरे से कुछ लेना देना नहीं है। So that is why this is the right answer. जिसने जिसने ए बोला था फटाक से खुद को जीरो मार्क्स दो, इसका करेक्ट आंसर बी आएगा। ठीक है, yes. Next, okay, proliferative phase, आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल मैच करना है। प्रोलिफरेटिव फेज में आपका फॉलिकल्स डेवलपमेंट होता है। सो प्रोलिफरेटिव फेज को हम फॉलिकुलर फेज बोलते हैं। वन का ऑप्शन आएगा बी, एक ही है, बाकी सब पहले ही कट हो गया, खत्म। Only one is the right answer. Menstruation मतलब क्या होता है? Breakdown of endometrium. थ्री का आंसर आएगा ए, तो इसमें भी ये दो है, ये तो वैसे ही कट हो गया। ठीक है, पहले ही ऑप्शन में आंसर मिल गया। प्रोलिफरेटिव फेज को फॉलिकुलर फेज बोलते हैं। डन। सो अगर आपको अपने सीईटी की प्रिपरेशन बूस्ट करनी है तो आप हमारा वरदान बैच का क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। मॉक टेस्ट में आपको थाउजेंड से भी ज्यादा PYQs मिल रहे हैं प्रैक्टिस करने के लिए, अनलिमिटेड अटेम्प्ट है। सेम सेम मॉक टेस्ट आप बार बार अपेयर कर सकते हो क्योंकि बहुत सारे PYQs एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो अगर आपको अपना परफेक्शन करना है, अगर आपके 25 में से 15 एमसीक्यूज आते राइट है तो आपको मॉक टेस्ट सॉल्व करने की जरूरत है। अगर 10 एमसीक्यू राइट आ रहा है तो थियोरी रीड करो और मॉक टेस्ट सॉल्व करो। 15 एमसीक्यूज आ रहा है तो फिर मॉक टेस्ट ज्यादा सॉल्व करो। 20 एमसीक्यूज राइट आ रहे हैं पर 20 के आगे स्कोर नहीं जा रहा है तो और थियोरी रीड करो और मॉक टेस्ट सॉल्व करो। अब लास्ट लास्ट में सिर्फ थियोरी और मॉक टेस्ट, थियोरी और मॉक टेस्ट इतना ही करना है, ठीक है।
चलो, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेक श्योर कि ये फ्री मटेरियल महाराष्ट्र के कोने कोने तक पहुंचे। अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करो। चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी से अपने मार्क्स कमेंट करो और हमारा कम्युनिटी पोल डेली चेक करो। कम्युनिटी पोल पे आपको डेली एमसीक्यूज मिल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। हमारा जो एनसीईआरटी वाला चैनल है उस पे हम नीट के भी पोल्स अपलोड करते हैं, तो आपका नीट का भी प्रैक्टिस चालू रहता है, ठीक है। और लास्ट में वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। जल्दी जल्दी सब लोग कमेंट करो अपने मार्क्स, और पार्ट टू वीडियो इसका जल्दी आने वाला है, तो कमेंट योर मार्क्स फास्ट, उसके बाद ही मैं पार्ट टू वीडियो डालूंगी। हंड्रेड कमेंट्स हो जाएंगे तभी मैं पार्ट टू वीडियो डालूंगी, ठीक है। चलो bye everybody, all the best, take care, see you soon. याद रखो, अभी नहीं तो कभी नहीं। Bye bye.